26 January की रोचक जानकारियाँ। भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अनुसार दस बजकर अट्ठारह मिनट पर लागू हो गया। गणतंत्र दिवस के मौके पर अशोक चक्र और कीर्ति चक्र जैसे महत्वपूर्ण सम्मान दिए जाते हैं। इसके बाद परेड की मार्च पास्ट होती है। भारतीय संविधान को तैयार करने में सैकड़ों विद्वान जुटे। लिखित संविधान में कई बार संशोधन होने के बाद इसे अपनाने में दो साल ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन का समय लगा। 26 जनवरी 1950 डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने गवर्नमेंट हाउस के दरबार हॉल में भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। इरविन स्टेडियम में झंडा फहराया गया। यही पहला गणतंत्र दिवस समारोह था। मुख्य अतिथि थे इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो। गणतंत्र दिवस मनाने का हालिया तरीका 1955 में शुरू हुआ। इसी साल पहली राजपथ पर परेड हुई। राजपथ परेड के पहले चीफ गेस्ट पाकिस्तान के गवर्नर जनरल मलिक गुलाम मोहम्मद थे। संविधान बनाने के लिए जिस कमेटी का गठन किया गया उसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। भारतीय संविधान में संसदीय शासन पद्धति, लोकसभा तथा विधानसभा के प्रति मंत्रिमंडल का सामूहिक उत्तरदायित्व, राष्ट्र के प्रधान के रूप में राष्ट्रपति की औपचारिक स्थिति, संसद एवं विधानमंडलों के सदस्यों के विशेषाधिकार एवं उन्मुक्तियाँ ब्रिटेन के संविधान से ली गई हैं। संविधान में संघ एवं राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन कनाडा के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में आपात उपबंध व्यवस्था जर्मनी के संविधान से की गई है। सोवियत संघ के संविधान से मूल कर्तव्य और ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची ली गई है। भारतीय संविधान में संघात्मक शासन प्रणाली, मूल अधिकार, स्वतंत्र एवं निष्पक्ष न्यायपालिका तथा न्यायिक पुनः अवलोकन का सिद्धांत और उपराष्ट्रपति का पद अमेरिका के संविधान से लिया गया है।
भारतीय संविधान में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था फ्रांस के संविधान से प्रेरित है। संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। भारतीय संविधान दुनिया में सबसे बड़ा लिखित संविधान है। उन्नीस सौ सत्तावन में सरकार ने बच्चों के लिए राष्ट्रीय बहादुरी पुरस्कार शुरू किया। यह पुरस्कार 16 साल से कम उम्र के बच्चों को अलग-अलग क्षेत्र में बहादुरी के लिए गणतंत्र दिवस पर दिया जाता है। जय हिंद।